नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Tech Reborn इस यूट्यूब चैनल में। Oneplus nord काफ़ी हाइप किया हुआ स्मार्टफोन है। OnePlus की तरफ से ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को लॉन्च होने वाला है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या आपको प्री बुक करना चाहिए OnePlus Nord, pre booking details, complete detail discuss करेंगे प्री बुकिंग के बारे में एंड कुछ और लेटेस्ट अपडेट निकल के आए Oneplus nord के रिगार्डिंग, तो उसको भी डिस्कस करने वाले हैं। स्पेक्स, डिज़ाइन ऑलरेडी लीक हो चुके हैं Oneplus nord के, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, आपने नहीं देखी तो आप मेरे वीडियोस में जाके उसे चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे प्री बुकिंग डिटेल्स कि कहाँ से आप और कैसे आप प्री बुक कर सकते हो। तो कल पंद्रह जुलाई डेढ़ बजे अमेजोन पर आप जाके प्री बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आपको प्री बुक करना है तो आप जाके प्री बुक कर सकते हो। यहाँ पे क्लियरली मेंशन है ऑन अमेजोन, सिर्फ अमेजोन पर हमें प्री बुकिंग देखने को मिलने वाली है। तो ये लिमिटेड टाइम तक रहने वाला है, ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। मुझे लगता है कि लिमिटेड Oneplus nord के स्टॉक्स यहाँ पे आप देख सकते हो एंड यहाँ पे आपको गिफ्ट्स भी क्लेम करने को मिलेंगे worth up to rupees five thousand. Pre booking gifts की अगर हम बात करें तो प्री बुकिंग की प्राइस है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़। दो बॉक्स आपको मिलेंगे। वन बॉक्स आपको जब आप प्री बुक कर लोगे तो उसमें मर्चेंडाइज मिलेगा एंड सेकंड बॉक्स आपको एसेसरीज एंड कुछ स्पेशल गिफ्ट्स के साथ देखने को मिलने वाला है। आपको प्री बुक कैसे करना है ये इमेज से आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको अमेजोन पर जाना है, फिर फोर नाइन्टी नाइन वाला जो बैनर पॉपअप हो रहा है उस पर क्लिक करके आपको पेमेंट कर देना है। फिर आपको जैसे आप पेमेंट करेंगे आपको एक बॉक्स रिसीव हो जाएगा जिसमें लिमिटेड एडिशन मर्चेंडाइज होगा फ्रॉम OnePlus and जो सेकेंड बॉक्स है वो आपको तब मिलेगा जब आप थर्टी फर्स्ट अगस्त से पहले Oneplus nord को परचेज करते हो, उसमें कुछ accessories and special gift box हमें देखने को मिलने वाले। तो एसेसरीज की अगर हम बात करें तो bullets wireless V one and phone cover हो सकता है। Oneplus nord में हमें ड्यूअल फ्रंट कैमरा देखने को मिलने वाला है थर्टी टू प्लस एट। जो सेकेंडरी कैमरा होगा वो hundred and five degree wide angle होने वाला है। तो ये अच्छी बात है कि मिड रेंज में भी हमें इतने तगड़े स्पेसिफिकेशन देखने को मिल रहे हैं। तो अभी हम मेन टॉपिक पे आते हैं, क्या आपको Oneplus nord pre book करना चाहिए। इस इस टॉपिक पे हम दो पॉइंट डिस्कस करेंगे। पहला जो है दोस्तों वो है प्राइस अनक्लियर है, इसका अभी तक प्राइस मेंशन नहीं किया है OnePlus ने। तो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का प्री बुकिंग कॉस्ट है, यानी कि almost five hundred rupees. And अगर आप प्री बुक करते हो एंड प्राइस ज़्यादा निकलता है Oneplus nord की, क्योंकि OnePlus ने कहा है कि less than dollar five hundred यानी कि less than thirty seven thousand, ये नहीं कहा है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होगा, ये एक्सपेक्टेड प्राइसिंग है। अगर आपके बजट से बाहर हो जाता है फ़ोन तो आपने जो प्री बुकिंग की है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ दे के वो तो लॉस्ट ही समझो, क्योंकि pre booking scheme OnePlus Nord की अलग है, क्योंकि इसमें फिजिकल गिफ्ट्स इन्वॉल्व है। जैसे कि हमने वन प्लस एट सीरीज़ में देखा था कि हमें वन थाउजेंड कैशबैक मिल रहा था अमेजोन पे पे, तो वो ज़्यादातर ठीक था कि आप उसे रिफ़ंड या उसे यूज़ कर सकते तो।
लेकिन इसमें फिजिकल गिफ्ट्स इन्वॉल्व है, तो मुझे लगता है कि ये जो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है वो नॉन रिफंडेबल है। तो अगर आपने एक बार प्री बुक कर लिया तो आप इसे यूज़ नहीं कर पाओगे, क्योंकि इसमें फिजिकल गिफ्ट्स इन्वॉल्व है, यानी कि मर्चेंडाइज एंड एसेसरीज इसमें इन्वॉल्व है। एंड सेकेंड अगर हम पॉइंट की बात करें तो स्टॉक अवेलेबिलिटी। जैसे वन प्लस एट सीरीज़ में प्रॉब्लम हो रहा है, स्टॉक अवेलेबल नहीं है, वैसे सेम प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि बहुत सिटीज़ स्टेट्स में फिर से लॉकडाउन को बढ़ाया गया है, फिर से लॉकडाउन स्टार्ट किया गया है। प्रोडक्शन शॉर्टेज अभी तक है। वन प्लस एट प्रो ले लो, वन प्लस टी वी ले लो, जो अभी दो तीन महीने पुराना है एट प्रो, उनका फ्लैगशिप, वो अभी तक ओपन सेल पे गया ही नहीं है, अभी तक फ्लैश सेल चल रहा है और वो भी कुछ एक दो मिनट में आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है। तो स्टॉक अवेलेबिलिटी वन प्लस का मेन प्रॉब्लम रहा है, तो हमें ये प्रॉब्लम Oneplus nord के साथ भी फेस करने को देखने को मिल सकती है, क्योंकि हाइप ज़्यादा किया हुआ है Oneplus nord को, तो एक्साइटेड है एंड इसकी pricing expected twenty five twenty eight thousand के बीच में, तो ज़्यादातर लोग इसको फोकस करेंगे, तो फिर से स्टॉक जो है उसकी अवेलेबिलिटी होना बहुत कम चांस लग रहा है। लेकिन ये कंफर्म नहीं है, हो सकता है ये ऐसा कि स्टॉक अवेलेबिलिटी ना हो वन प्लस की तरफ से। मेन जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो है अनसर्टेनिटी ऑफ प्राइस। इसकी अगर प्राइसिंग पता चल जाती तो अगर आप प्री बुक करते तो आपको कोई टेंशन नहीं रहती, क्योंकि ऑलरेडी प्राइस पता है। लेकिन एक्सपेक्टेड प्राइसिंग के ऊपर आप प्री बुक करते हो तो आपको थोड़ा रिस्क तो रहेगा ही, क्योंकि twenty five thousand to twenty eight thousand expected pricing है। लेकिन वन प्लस कुछ भी कर सकते हैं, उन्होंने कहा है कि थर्टी सेवन थाउजेंड से नीचे होगा तो थर्टी फाइव हो सकता है, थर्टी थर्टी हो सकता है, थर्टी टू भी हो सकता है। तो अगर आपके बजट से बाहर जाता है ये स्मार्टफोन तो आपके लिए एक बड़ा अपसेट रहेगा प्री बुक यूज़र्स को। मैं एक पोल भी कंडक्ट करने वाला हूँ अपने कम्युनिटी पोस्ट टैब पर कि आ, क्या आप प्री बुक करने वाले हो Oneplus nord, तो आप एक्टिवली पार्टिसिपेट कीजिए, अपना वोट वहाँ पे जाके दे दीजिए। तो ओके गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही में नोटिफिकेशन आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए।